नमस्कार दोस्तों, मैं आर्यन शर्मा और आप लोग देख रहे हैं math and magic YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में।
आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा दसवीं के गणित का जो मॉडल पेपर बिहार बोर्ड के द्वारा ऑफिशियल जो मॉडल पेपर जारी किया गया उसका हम लोग सोल्यूशन करने वाले हैं। तो उससे पहले हम आपको दो तीन बात बताते हैं। इससे पहले जो है हमने 100 ऑब्जेक्टिव प्रश्न को हल कर दिया है, एक पूरा एक्सप्लेन करके। यदि आप लोग नहीं देखे तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा, जहां से आप लोग जाकर देख सकते हैं। साथ ही मैंने दूसरा वीडियो, एक और वीडियो बनाया जिसमें एक से लेकर पंद्रह तक का, एक से लेकर पंद्रह तक का जो दीर्घ उत्तरीय, सॉरी लघु उत्तरीय प्रश्न जो होते हैं, लघु उत्तरीय मतलब दो नंबर वाला जो प्रश्न होता है, उसका भी हम एक से लेकर पंद्रह तक के एक ही वीडियो में सॉल्व कर चुके हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोग जो है पंद्रह से लेकर पंद्रह से लेकर तीस तक के सभी प्रश्नों को हल करेंगे। इसलिए आपके लिए जो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है, इसलिए इस वीडियो को संपूर्ण देखना ताकि आप लोग को हर बात समझ में आ जाए और किस प्रकार से आप लोग बोर्ड एग्जाम में अच्छे से अच्छे मार्क्स ला सकते हैं और किस तरह से आप लोग को मैथ का परीक्षा देना है, किस तरह से आप लोग को लिखना है, ये सारी बात आप लोग को साथ ही हम क्लियर करते चलेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग देख लेते हैं बिना टाइम गंवाते हुए सोलह नंबर सवाल का, ठीक है। सोलह नंबर सवाल को हम लोग हल करते हैं बिल्कुल इसी तरह से। तो आइए अब हम लोग देख लेते हैं सोलह नंबर सवाल। सोलह नंबर सवाल से पहले हम आपको एक चीज़ और बता दूं, एक से लेके पंद्रह तक के सवाल जो दिया गया बहुत बेजोड़ सवाल दिया गया है। यदि आप लोग नहीं देखे तो ज़रूर जाकर देख लीजिएगा इस वीडियो के बाद। बिल्कुल आसान तरीका, आसान भाषा में हम उसको भी सॉल्व किए हैं। तो उसी तरह से हम लोग सोलह से लेके तीस तक के सवाल को सॉल्व करते हैं। चलिए देख लेते हैं। सोलह नंबर सवाल में दे रखा है प्रूव करने वाला सवाल है, सिद्ध करने वाला सवाल दे रखा है, ठीक है। तो सिद्ध करने वाला सवाल को हम लोग किस तरह सॉल्व करते हैं वो देख लीजिए। आप लोग को पता है बराबर की इस साइड जो है वो एल एच एस है और बराबर की इस साइड जो है वो आर एच एस हो जाता है। तो हम लोग को जो है एल एच एस से आर एच एस निकालना पड़ता है, बिल्कुल समझते होंगे। तो चलिए सबसे पहले देख लीजिए एल एच एस में क्या दे रखा है। एल एच एस में दे रखा है सर एल एच एस से, इसी तरह से आप लोग को बोर्ड एग्जाम में लिखना है। लिखेंगे यहाँ पे दे रखा है सेक पर power four A minus sec square A बराबर हम लोग को ये निकालना है, ठीक है, ये दे रखा है। अब यहाँ पे देख लीजिए ये जो है स्क्वायर में है, ये पावर फोर है, अच्छा नहीं लग रहा है तो इसको भी स्क्वायर के फॉर्म में लाइए। और क्यों लाएंगे वो बाद में आपको समझ में आ जाएगा। देखिए सेक स्क्वायर का होल स्क्वायर, इसको लिख सकते हैं दो दूना चार, वही बात बराबर है, तो यहाँ पे हो गया। ये लिखिए सेक स्क्वायर, यहाँ पे थीटा या ए दे रखा है तो ये लिख दीजिए, ठीक है। आ, यहाँ तक समझ में आ गया ना, तो आगे आप आराम से समझ जाइएगा, ठीक है। देख लीजिए अब यहाँ से एक नौटंकी शुरू करते हैं, ये समझ लीजिए one plus tan square theta बराबर होता है सेक स्क्वायर थीटा, ये होता है ये सूत्र। तो देखिए सेक स्क्वायर थीटा के जगह पे हम one plus tan square theta डाल सकते हैं, सूत्र होता है, डाल सकते हैं सर। चलिए डालिए, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे लिखिए one plus टेन स्क्वायर थीटा, इसके ऊपर भी स्क्वायर लगा हुआ है तो लगा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, माइनस है माइनस दीजिए। अब यहाँ पे भी है सेक स्क्वायर थीटा, तो यहाँ पे भी one plus tan square theta दीजिए, तो यहाँ पे देंगे one plus tan square A, लिख लिए, कोई दिक्कत परेशानी नहीं हुआ होगा। आगे समझिए, आगे देखिए बाबू, ये जो है ए प्लस बी का होल स्क्वायर के फॉर्म में, इसको तोड़ देते हैं, इसको ए मान लेते हैं एक को, और ये टेन स्क्वायर जो थीटा दे रखा है या ए है तो इसको हम लोग बी मान लेते हैं। तो आप लोग जानते हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर पे तोड़ना है तो जानते हैं ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर प्लस का टू ए बी होता है, होता है ना, तो इसी पे तोड़ना है, तो बिल्कुल समझिएगा कैसे तोड़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक का जब स्क्वायर करेंगे तो एक ही होगा, प्लस बी का स्क्वायर करेंगे तो टेन स्क्वायर का स्क्वायर करेंगे तो टेन पे पावर कितने तो फोर हो जाएगा, ये चीज़ ध्यान दीजिएगा, ठीक है। प्लस टू ए बी, दो गुने एक गुने एक तो दो ये हो जाएगा, गुना एक करेंगे ना यहाँ पे तो दो ये हो जाएगा। अब टेन स्क्वायर है तो यहाँ पे लिख लीजिए टेन स्क्वायर, यही हो जाएगा टू टेन स्क्वायर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, तो नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं। Two A B, two A B, जो बी दे रखा वही लिखना था ना जी, तो बी जो दे रखा वही लिख लिए, स्क्वायर कर दिए। आगे आ जाइए, माइनस स्क्वायर में था इसलिए स्क्वायर किए हैं, ठीक है। माइनस यहाँ पे देखिए ये जो माइनस जो है इसको माइनस इसको भी गुना करेगा, ठीक है, तो ये पूरे को माइनस गुना कर रहा है, तो जहाँ जहाँ प्लस होगा वहाँ वहाँ माइनस दे देंगे, तो इसको पूरा लिख लेते हैं टेन स्क्वायर ए, यहाँ तक लिख लिए। आगे आ जाइए, समझते हैं थोड़ा सा और इसमें क्या ट्विस्ट है। तो एक जो है इधर प्लस में है और एक जो है इधर माइनस में, ये दोनों को बचवा को काट दीजिए। जब काटिएगा तो बच गया यहाँ पे क्या, टेन पर पावर फोर, टेन पर पावर फोर एन बचा है जी। अब यहाँ पे एक चीज़ और देखिए, ये प्लस में टू टेन स्क्वायर और यहाँ पे टेन स्क्वायर, सॉरी यहाँ पे प्लस है तो ये माइनस में ना आ गया, यहाँ पे माइनस हो जाएगा, सॉरी ये माइनस पूरे को गुना किया, जहाँ माइनस है वहाँ प्लस, जहाँ प्लस है वहाँ माइनस, तो यहाँ माइनस हो जाएगा। ये माइनस में, ये माइनस में, ये प्लस में, यहाँ पे दो गो, यहाँ पे एगो, माइनस करेंगे तो यहाँ पे क्या बच जाएगा, यहाँ पे बच जाएगा प्लस का टेन स्क्वायर, टेन स्क्वायर। तो यही आंसर हो गया, यही हम लोग को प्रूव्ड करने के लिए बोल रहा था। यहाँ पे दो गो टेन स्क्वायर, यहाँ पे एगो टेन स्क्वायर, तो दो गो में से एक हो जाएगा तो एक गुना हो जाएगा, तो यहाँ पे ये बच गया। तो यहाँ पे देखिए ये माइनस जो है, ये नहीं समझेंगे समझाते हैं, यहाँ माइनस जो है पूरे ब्रैकेट को गुना कर रहा है, जहाँ माइनस होगा वहाँ प्लस, जहाँ प्लस होगा वहाँ माइनस, तो यहाँ माइनस दे दिए। तो अब देखिए यहाँ पे सवाल देख लीजिए, थोड़ा सा सवाल जो दे रखा था वो प्रूव्ड हो गया, tan square, tan square theta plus टेन पर पावर फोर। तो यहाँ पर उल्टा लिखे हैं, कोई दिक्कत नहीं, आप लोग इसको सीधा लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। चलिए आइए अब हम लोग देख लेते हैं सत्रह नंबर सवाल को। सत्रह नंबर सवाल दे रखा है यहाँ पे, कह रहा है दो वृत्त का जो है त्रिज्या दे रखा है, पहला वृत्त का उन्नीस, दूसरा वृत्त का नौ सेंटीमीटर दे रखा है। तो कह रहा है उस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात करें, मतलब तीसरे वृत्त का त्रिज्या ज्ञात करने के लिए बोल रहा है। और यहाँ पे दे रखा है जिनकी परिधि जो है इन दोनों वृत्तों के परिधियों के योग के बराबर है। तो बिल्कुल समझ गए, दो वृत्त है। सबसे पहले इस सवाल को कैसे बनाना ये देख लीजिए। सबसे पहले लिखिए यहाँ पहला या पहली, ठीक है, पहला वृत्त की त्रिज्या, त्रिज्या दे रखा है, क्या दे रखा है, उन्नीस सेंटीमीटर लिख दिए। अब परिधि बराबर, परिधि बराबर हो जाता है टू पाई आर. तो ये त्रिज्या आर ही दे रखा है ना, तो यहाँ पे लिखेंगे दो के जगह दो, पाई के जगह पे पाई और आर दे रखा है। तो आर दे रखा है तो मतलब आर का मान क्या है, उन्नीस है, इसका परिधि निकाल लेते हैं। तो उन्नीस दूना का अड़तीस, पाई है तो पाई लगा दीजिए। पाई का मान यहाँ पे बाईस बटे सात नहीं लगाइएगा, ठीक है, पहले पहले देख लीजिए। अब आइए यहाँ पे दूसरा वृत्त में देखते हैं। दूसरा वृत्त का परिधि ज्ञात कर लिए। दूसरा वृत्त का त्रिज्या दे रखा है क्या, त्रिज्या दे रखा है सर आर बराबर नौ सेंटीमीटर, ऊपर में देख रहे हैं नौ सेंटीमीटर। तो परिधि बराबर पूछें तो परिधि बराबर हो जाता है इसका भी टू पाई आर. तो यदि इसका परिधि निकालें दो गुने पाई गुने नौ हो जाएगा, हो जाएगा। तो यहाँ पे नौ दूना अठारह हो गया, पाई के जगह पे पाई रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं सर, दिक्कत तो नहीं है। चलिए आगे आइए। अब नया वृत्त लिखेंगे, जो नया वृत्त है उसका देखिए, नए वृत्त की परिधि, नए वृत्त की परिधि, पहली बात तो दोनों वृत्त का जो परिधि के योग के बराबर, तो दोनों वृत्त, पहला वृत्त का अड़तीस तो लिखेंगे अड़तीस पाई, दूसरा वृत्त का परिधि अठारह पाई, ठीक है, अठारह पाई हो गया। तो यहाँ पे है नए वृत्त के परिधि, तो इनका परिधि क्या हो जाएगा, टू पाई आर एन होगा, तो टू पाई आर लिखे, अड़तीस और अठारह ऐड कर दीजिए तो आ जाता है छप्पन, ठीक है। तब नए वृत्त का परिधि ज्ञात करना है, अठारह, अठारह और अड़तीस क्या हो गया, छप्पन पाई, ठीक है। अब यहाँ पे भी पाई, यहाँ पे भी पाई, पाई पाई कैंसिल, अब यहाँ पे बच गया क्या, टू आर बराबर बच गया छप्पन, कोई दिक्कत नहीं सर, दिक्कत तो नहीं है। तो ऐसा करते हैं, इसका आर निकालना है, नए वृत्त का त्रिज्या जो है ये दोनों वृत्त के परिधि के योग के बराबर है, आर निकाल लीजिए तो आर बराबर हो जाएगा, ये दो जो है इधर गुना में इधर आके क्या हो जाएगा, भाग में, बराबर की साइड में भेजे तो भाग में आ गया, तो इसको काटिए अट्ठाईस दूना छप्पन, तो आर बराबर क्या आ जाता है, अट्ठाईस। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, अट्ठाईस हो जाएगा। आशा करते हैं आप लोग बिल्कुल समझ गए होंगे, और आप लोग चाहे तो स्क्रीनशॉट लिख सक ले सकते हैं या वीडियो को पॉज करके भी लिख सकते हैं। चलिए आइए अगले प्रश्न की ओर, अठारह नंबर प्रश्न को देखते हैं। अठारह नंबर सवाल बिल्कुल इजी है, इसको समझना होगा आप लोग को, थोड़ा सा गौर से समझिएगा। यहाँ पे देखिए अठारह नंबर में दे रखा है साइन थीटा, अठारह नंबर में दे रखा है साइन थीटा बराबर चार बटे पाँच, तो निकालना है मान निकालना है। यहाँ पे जो दे रखा है ऊपर में दे रखा है four plus four sine theta बटे का वन प्लस कॉस थीटा का मान ज्ञात करें। बिल्कुल समझिए। अब यहाँ पे बाबू एक चीज़ क्लियर कर देते हैं, साइन थीटा बराबर होता है पी बाय एच होता है। तो यहाँ पे देखिए साइन थीटा बराबर दे रखा है चार बटे पाँच, तो यहाँ लिखिए पी बाय एच। तो ऊपर वाला जो है ये हो गया पी का मान और ये वाला जो हो गया एच का मान। तो इस तरह से हमको मालूम चलता है कि पी बराबर जो है चार हो गया और एच बराबर जो है क्या हो गया, एच बराबर पाँच हो गया। तो यहाँ पे देखिए एक चीज़ छूट रहा है, क्या छूट रहा है, बी, बी का मान नहीं है। सबसे पहले मान निकालने से हमको बी का मान निकालना होगा। तो चलिए देख लेते हैं, बी बराबर होता है root under H square minus P square. तो बी बराबर लिखेंगे यहाँ पे एच का मान कितने पाँच, तो लिखिए रूट के अंदर पाँच का स्क्वायर माइनस चार का स्क्वायर पी का स्क्वायर, तो माइनस चार का स्क्वायर। अब यहाँ पर समझ लीजिए बी बराबर रूट अंडर पच्चीस, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, ठीक है, माइनस चार का स्क्वायर सोलह, तो बी बराबर आ जाता है रूट अंडर, इसको माइनस कर लीजिए, माइनस कीजिएगा तो आता है नौ, और रूट नौ, रूट नौ को बाहर निकालिएगा वर्गमूल इसका हो जाता है नौ का तीन, इसका वर्गमूल क्या हो जाता है तीन हो जाता है। तो इस तरह से बी बराबर हमको पता चल गया क्या, तीन, बी बराबर क्या पता चल गया, तीन चल गया। आगे आ जाइए, आगे हम इसको अच्छी तरह से सॉल्व करते हैं। तब एक चीज़ और यहाँ पे क्लियर करते हैं, साइन थीटा बराबर, तो साइन थीटा बराबर समझ गए पी बाई एच, ठीक है। अब देखिए कॉस थीटा बराबर जो होता है, कॉस थीटा बराबर होता है B by B by H होता है, ये चीज़ आप लोग समझ गए। आइए अब जो ऊपर में मान दे रखा है, सवाल दे रखा है, उसको मान निकालते हैं। पहला कंडीशन यहाँ से, ये चीज़ आप लोग को नीचे लिखना है, ठीक है, यहाँ पे मत लिखिएगा, हम आपको समझाने के लिए लिख रहे हैं। यहाँ पे four plus four sine sine theta बटे का है वन प्लस कॉस थीटा, यही दे रखा है जी सर, यही दे रखा है। तो चार यहाँ पे है चार प्लस लिखेंगे जी सर चार। अब साइन थीटा का जो मान होता है तो साइन थीटा बराबर जानते हैं P by H, P by H N जानते हैं जी, तो पी बाय एच का जो मान दे रखा है पहले से दे रखा है चार बटे पाँच, तो यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं, ये तो गुना में आ जाएगा चार बटे का पाँच, ठीक है, क्लियर हो गया। बटे वन के जगह पे वन लिखेंगे, प्लस तो प्लस, और कॉस थीटा बराबर जानते हैं बी बाय एच, तो बी का मान कितने है, यहाँ पर देखिए बी का मान तीन, तीन है और एच का मान पाँच, तो यहाँ पर लिख देंगे प्लस का तीन बटे पाँच। कोई दिक्कत? जी बिल्कुल दिक्कत नहीं हो रहा है। आगे आ जाइए, इसको हम लोग अच्छी तरह सॉल्व करते हैं, एक एक पॉइंट को समझते हैं। पहला कंडीशन यहाँ पे दे रखा है तो इसको हम लोग अच्छी तरह से इसको सॉल्व कर लेते हैं, और हम लोग एक लाइन बढ़ा लेते हैं, पहले देख लिया जाए एक लाइन क्यों बढ़ाएंगे आप लोग को समझाने के लिए, नहीं तो शॉर्टकट में खींच देते। प्लस फोर, फोर प्लस चार चौ ऊपर वाला गुना हो जाता है, चार चौके सोलह बटे का पाँच, अब नीचे में जो है उसी को उसी तरह उतार देंगे, plus one plus three by five. यहाँ तक समझने में किसी को दिक्कत नहीं हुआ होगा। ये चार गुने चार कर दिए, चार चौक सोलह बटे पाँच हो गया। अब यहाँ पे कुछ नहीं नीचे में तो एक दे दीजिए, इसके भी नीचे कुछ नहीं तो एक दे दीजिए। अब कर दीजिए भिन्न के जोड़, भिन्न के जोड़ कीजिएगा तो ऊपर वाला का जो है देखिए एलसीएम हो जाएगा पाँच, अब पाँच में एक से भाग देंगे तो पाँचे ना आएगा जी, तो पाँच को ऊपर वाले से गुना करेंगे तो क्या होगा बीस प्लस ऊपर वाला जो है सेम है, ये भी सेम ये भी सेम, तो ऊपर वाला जैसे है वैसे उतार दीजिए सोलह। अब बटे का है, बटे वाला को सॉल्व कर लीजिए, बटे में है दे रखा है यहाँ पे, तो यहाँ पे इसको ऐसे करके खींचिए, नीचे में भी इसका पाँच है, यहाँ पे कुछ नहीं तो ऊपर क्या यहाँ पे आ जाएगा पाँच आ जाएगा। ये भिन्न का जोड़ है, ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पर आ जाइए, सोलह और बीस और सोलह को ऐड कीजिए तो कितना हो जाएगा बीस और सोलह, जब ऐड कीजिएगा तो कितना हो जाएगा थोड़ा जोड़ के बताइएगा, सोलह और बीस तो यहाँ पर हो जाएगा छत्तीस बटे का पाँच, ठीक है, फिर बटे पाँच तीन आठ बटे का पाँच। अब ये हो गया नेंगरा भिन्न, नेंगरा भिन्न नहीं जानते तोड़ने के लिए तो कैसे करेंगे, इसको लिख लीजिए सोलह बटे पाँच, और ई वाला संख्या जब गुना में लाइएगा तो ई वाला संख्या ऊपर भेज दीजिए और ई वाला संख्या नीचे ले आइए। इस तरह से आप लोग हल कर सकते हैं। पाँच पाँच खत्म। अब यहाँ पे देख लीजिए इसको काटना होगा, दो चौके आठ, नौ चौके छत्तीस, तो बराबर आ गया नौ बटे का दो, ये आंसर आ गया। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा नौ बटे दो। चलिए अगला सवाल हम लोग देख लेते हैं उन्नीस नंबर का। आइए उन्नीस नंबर सवाल, उन्नीस नंबर सवाल में दे रखा है कोसेक, कोसेक चार थीटा बराबर सेक Sec theta minus twenty degree, ठीक है, जहाँ चार थीटा एक न्यून कोण है तो थीटा का मान ज्ञात करें। तो यही दे रखा है, बिल्कुल आसान सवाल दे रखा है, इसको हल कर लेते हैं, ठीक है। तो ये सवाल उतार लिए हैं। सबसे पहले एक चीज़ और यहाँ पे बता देता हूँ, सेक से सॉरी यहाँ पे देख लीजिए, sec 90 minus theta, 90 minus theta बराबर होता है कोसेक थीटा, ठीक है। ये वाला चीज़ याद नहीं होगा तो याद कर लीजिएगा, हम आपको साथ में सब कुछ बताते चल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कोसेक थीटा की जगह हम लोग लिख सकते हैं सेक 90 माइनस थीटा, तो यहाँ पे लिख देते हैं, यहाँ पे है ना कोसेक, तो यहाँ पे कोसेक थीटा की जगह पे हम लोग लिख देते हैं sec, sec 90 minus 90 degree minus four theta, theta है तो थीटे लिखेंगे, थीटा की जगह फोर थीटा दे रखा है तो इसी तरह लिखेंगे, बराबर इधर है sec theta minus twenty degree, कोई दिक्कत नहीं, ये सेक ये सेक खत्म। अब यहाँ पे बच गया, ये देख लीजिए, थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे बच गया क्या, 90 डिग्री माइनस फोर थीटा, ठीक है, यहाँ पे बच गया बराबर में theta minus twenty, twenty degree. चलिए इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं। अब फोर थीटा है, माइनस का फोर थीटा इधर लिख लीजिए। अब ये थीटा है प्लस का, प्लस का है तो ये देखिए बराबर की इस साइड में लाना है, ठीक है, बराबर की इस साइड में रखी गई प्लस में, तो इधर आके क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा थीटा, ये फोर थीटा है, ठीक है, याद रखना है। अब बराबर की साइड में ले आइए, थीटा वाला थीटा जगह ले आए और डिग्री वाला को डिग्री इधर भेज दीजिए, तो इधर है माइनस का ट्वेंटी, तो इधर ये नाइन्टी डिग्री जो है प्लस में है, तो इधर भेज देते हैं तो क्या हो जाएगा, माइनस में नाइन्टी डिग्री। यहाँ से सवाल शुरू होता है। अब देख लीजिए इस माइनस में ये भी माइनस में, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, प्लस का कितना हो जाएगा फाइव थीटा, फोर थीटा और थीटा तो कितना फाइव थीटा, तो यहाँ पर लिखे हैं फाइव थीटा बराबर, ये देखिए माइनस में दोनों, तो प्लस में क्या हो जाएगा एक सौ दस, प्लस हो जाएगा माइनस माइनस, सिंबल किस चीज़ का रहेगा, माइनस का ही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ तक समझ में आ गया जी बिल्कुल। ये माइनस ये माइनस खत्म, यहाँ पे बचल है फाइव थीटा बराबर एक सौ दस, सॉरी ठीक है, ठीक है डिग्री, तो थीटा बराबर हम लोग को जाना है तो एक सौ दस बटे पाँच, तो एक सौ दस बटे पाँच तो बाईस दूना एक सौ दस, तो थीटा बराबर आ गया है यहाँ पे कितना बाईस डिग्री। तो ये क्या हो जाता है आप लोग का आंसर हो जाता है, जो कि न्यून कोण के लिए बोला जा रहा है। देखिए उन्नीस नंबर सवाल, उन्नीस नंबर सवाल में कह रहा है फोर थीटा एक न्यून कोण है और थीटा का मान ज्ञात करें, थीटा का मान हम लोग ज्ञात कर लिए। चलिए आइए अगला सवाल देखते हैं, बीस नंबर। नंबर का देखिए, बीस नंबर का कह रहा है, हम यहाँ पे कुछ निर्देश दे दिए कि जल्दी फटाक से बन जाए, मतलब दो मिनट का टाइम नहीं लगना चाहिए, ये सब सवाल में दो मिनट का टाइम बिल्कुल नहीं लगना चाहिए। कह रहा है एक बेलन का त्रिज्या, फटाक से लिखिए, क्या कह रहा है, बेलन का त्रिज्या, त्रिज्या, देखिए त्रिज्या और ऊंचाई, त्रिज्या पहले जो दे रखा है उसको मिला दिया हम यहाँ से ताकि दिक्कत नहीं हो। त्रिज्या जिसको जो पहले दे रखा है त्रिज्या तथा ऊंचाई क्रमशः चार मीटर, त्रिज्या दे रखा है चार मीटर, ऊंचाई दे रखा है चौदह मीटर। तो बेलन का त्रिज्या बराबर लिखिए, आर बराबर लिखिए कितना, चार मीटर। फटाक से दो मिनट टाइम नहीं लगना चाहिए, ठीक है। ऊंचाई, ऊंचाई कितना, एच बराबर देखिए, एच बराबर कितना, चौदह मीटर, कोई दिक्कत नहीं। कहा क्या रहा है, बेलन का आयतन निकालने के लिए लिखिए यहाँ पे बेलन का आयतन, बेलन का आयतन, दो मिनट का टाइम नहीं लगेगा इस सवाल को बनाने में, ठीक है। आयतन दो, बेलन का आयतन बराबर क्या होता है बाबू, पाई आर स्क्वायर एच होता है, ठीक है। पाई का मान बाबू कितना होता है, तो कहेंगे सर बाईस बटे सात होता है। आर, आर स्क्वायर चार का स्क्वायर मतलब चार गुने चार लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। एच चौदह, ठीक है, एच चौदह दे रखा है, लिखिए चौदह यहाँ पे, सात दूने चौदह, बाबू स्टाइल सीखिए गुना करने का, बाईस चौके अट्ठासी गुने चार दूना आठ, अट्ठासी अठे सात सौ चार, ठीक है। दो मिनट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, दो मिनट भी नहीं लगना चाहिए। एम क्यूब हो जाएगा, मीटर क्यूब, ठीक है। बेलन का जो आयतन निकल के आ गया कितना, सात सौ चार मीटर क्यूब, क्योंकि आयतन था, ठीक है। चलिए देखते हैं इक्कीस नंबर सवाल। नंबर सवाल बिल्कुल इजी है, इसको एक मिनट में बना देंगे, ठीक है। इक्कीस नंबर सवाल देखिए, एक समबाहु त्रिभुज की भुजा बारह सेंटीमीटर दे रखा है, इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो सबसे पहले लिखेंगे समबाहु त्रिभुज, त्रिभुज का भुजा बराबर बारह सेंटीमीटर। दूसरा चीज, अब कह रहा क्षेत्रफल निकालने के लिखेंगे समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, root under three by four गुने का भुजा, भुजा स्क्वायर, ठीक है। तो root under three by four भुजा का मान दे रखा है बारह, बारह का स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पहले लिख देते हैं बारह गुने बारह, तो काटने में बढ़िया होगा, चार तिया बारह हो गया, चार तिया बारह, ठीक है। तो यहाँ पे बारह तिया छत्तीस, तो यहाँ पे बारह तिया छत्तीस, तो गुना तो होगा नहीं रूट से, तो यहाँ पे रूट थ्री लगा दीजिए, ठीक है, छत्तीस रूट थ्री, इसका राइट आंसर यही हो जाएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल हम लोग देखते हैं बाईस नंबर का। नंबर सवाल में दे रखा है यहाँ पे क्या कह रहा है, माध्य का गणन करें, मतलब माध्य निकालना है, ठीक है। तो वर्ग अंतराल दे रखा है, सबसे पहले इसमें आप लोग को एक बाईस नंबर यहाँ पे लिखना रहा है इस तरह से वर्ग अंतराल जो दे रखा है, ठीक है, वर्ग अंतराल, इसको एक लंबा लाइन खींच दीजिए। फिर यहाँ पे दे रखा है क्या, बारंबारता, बारंबारता माध्य निकालना है, ठीक है, ये लिख लिए। अब बारंबारता माध्य निकालने के लिए जो चाहिए हमको x चाहिए, उसके बाद क्या चाहिए, एफ एक्स चाहिए, ठीक है जी सर, ठीक है। कहते हैं यहाँ पे देख लीजिए, जीरो से दस एक लाइन, दस से बीस दूसरा लाइन, बीस से तीस तीसरा लाइन, यहाँ पे देख लीजिए तीस से चालीस यहीं तक दे रखा है, तीस से चालीस क्या दे रखा है, तीस से चालीस दे रखा है यहाँ पे, सॉरी एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, ठीक है। बारंबारता दे रखा है छः सात सोलह और दस, यही दे रखा है। तो x कैसे निकालते भाई, x निकालने के लिए वर्ग अंतराल वाला को दो से भाग दे देना। इसमें देखिए वर्ग अंतराल को दो से भाग दीजिए, इसको जोड़ के ये दोनों को वर्ग अंतराल को जोड़ के दस से दो से भाग दे दीजिए। तो यहाँ पे जीरो में जोड़ेंगे दो, दस में जीरो जोड़ेंगे दो जीरो तो क्या हो जाएगा, दस ही हो जाएगा। दस में दो से भाग देंगे तो क्या हो जाएगा, पाँच, यहाँ पे दस और बीस तीस हो जाता है, जोड़ेंगे दस और बीस को तीस हो जाएगा, तीस में दो से भाग देंगे तो कितने हो जाएगा पंद्रह, तीस और बीस पचास, पचास में दो से भाग देंगे तो कितने हो जाएगा पच्चीस, चालीस और तीस सत्तर, सत्तर में दो से भाग दीजिए तो कितने हो जाएगा पैंतीस। अब एफ एक्स निकालना है, एफ एक्स निकालने का मतलब ये जो है एफ हो जाता है, ठीक है, ये वाला बारंबारता एफ हो जाता है और ये एक्स, ये दोनों को गुना करना है। सिंपल सी बात है, छः पच्चे का तीस, पंद्रह सते एक सौ पाँच और सोलह गुने पच्चीस कीजिएगा तो आप लोग कर लीजिएगा, हम करके बताते हैं, चार सौ होता है। पैंतीस गुने दस तो पैंतीस पे एक जीरो दे दीजिए, हो गया, ये गुना भी हो गया। अब इसको ऐड कर लेना है, ये जो है सिग्मा एफ हो जाता है, ठीक है, इसका टोटल योग जो है सिग्मा एफ हो जाता है। इसको जोड़ लीजिए, जोड़ेंगे जीरो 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 पाँच, तो सबसे पहले इधर लिखेंगे पाँच, यहाँ पाँच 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 तीन आठ, तो आठ इस तरह से बूढ़े जैसे जोड़ते हैं, ठीक है, चार चार एक पाँच, पाँच तीन आठ, आठ सौ पचासी हो गया, जोड़ लिए, समझ गए। अब ये वाला जो है एफ, एफ को जोड़ लीजिए, एफ बराबर जिसको सिग्मा एफ बोलते हैं, ठीक है, इसको जोड़ लीजिए, यहाँ पे जोड़िए दस सोलह सोलह दस छब्बीस, छब्बीस छः बत्तीस, बत्तीस सात उनचालीस, तो ये हो गया उनचालीस, ठीक है। तो अब देखिए हम लोग को निकालना क्या है, माध्य। तो माध्य बराबर होता है सिग्मा एफ एक्स बटे का सिग्मा एफ, ठीक है। तो सिग्मा एफ एक्स जो निकला है, एफ एक्स ये हो गया सिग्मा एफ एक्स, तो आठ सौ पचासी बटे का उनचालीस कर दीजिए, आराम से समझ गए। और इसको काट दीजिएगा तो आ जाएगा बाईस दशमलव छः नौ। आप भाग दे के एक बार ट्राई ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। आइए अगला सवाल तेईस नंबर देखते हैं। तेईस नंबर सवाल को देखते हैं। तेईस नंबर में है घनाभ का पार्श्वीय पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करें, जो कि छः मीटर लंबा, चार मीटर चौड़ा, दो मीटर ऊंचा है। पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना सबसे पहले जो दे रखा है तेईस नंबर लिखेंगे, लिखेंगे यहाँ पे दिया है, इस तरह से लिखेंगे, ठीक है। अब क्या दे रखा है, घनाभ का की लंबाई बराबर छः मीटर, तो मीटर ये लिखिए। और दे रखा है चौड़ाई, चौड़ाई दे रखा कितना, चार मीटर, और ऊंचाई भी दे रखा भाई, हाँ ऊंचाई, ऊंचाई दे रखा है कितना, दो मीटर। हो गया क्लियर। तो घनाभ का क्या कह रहा है, घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल, घनाभ का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है, आप लोग समझिएगा पृष्ठीय क्षेत्रफल तो क्या होता है, two into L B plus B H plus H L, यही होता है ना, आप लोग को याद होगा घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल। चलिए गुणा करते हैं, दो एल का मान, इसको लंबाई को एल बोलते हैं, चौड़ाई को बी बोलते हैं और एच ऊंचाई को बोलते हैं, ठीक है। एल का मान छः, बी का मान चार, जोड़ बी का मान फिर देखिए चार और एच, एच का मान दो ना, दो प्लस एच का मान दो और एल का मान एल, एल लंबाई ना छः, इस तरह से कर लिए पूरा। अब आगे देख लीजिए, दो दीजिए, छः चौके चौबीस प्लस चार दूना आठ प्लस छः दूना बारह, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ आप देखिए दो तो बारह आठ बीस, बारह आठ बीस, बीस चौबीस चौवालीस, बड़ा फटाक से हो गया। चौवालीस गुना दो कर लीजिए, तो चौवालीस गुना दो कीजिएगा तो अट्ठासी आ जाएगा, तो इसका राइट आंसर ये हो जाएगा अट्ठासी मीटर स्क्वायर, ठीक है। चलिए ये समझ में आ गया, तेईस नंबर क्लियर हो गया। चलिए अगला सवाल देखते हैं हम लोग, चौबीस नंबर, इसको स्क्रीनशॉट लेना है ले लीजिए। नंबर सवाल देखिए, चौबीस नंबर सवाल बिल्कुल आसान है। चौबीस नंबर सवाल कह रहा है अंग्रेजी वर्णमाला का एक अक्षर यदि इच्छा अनुसार निकाला जाए तो उसका स्वर अक्षर आने की प्रयुक्ता क्या होगा। देखिए भाई साहब थोड़ा समझिए, स्वर किसको बोलते हैं, स्वर अक्षर किसको बोलते हैं, वॉवेल को बोलते हैं, ठीक है। तो ए बी सी डी में कितना अक्षर, तो ए बी सी डी में कहेंगे सर छब्बीस अक्षर होता है, ठीक है, छब्बीस लेटर होता है ना जी। तो अब बताइए वॉवेल उसमें क्या वो, वॉवेल क्या होता है, पाँच गो होता है उसमें। ये चीज़ क्लियर हो गया। कौन कौन, ए ई आई ओ you, math पढ़ा रहे हैं, इंग्लिश नहीं पढ़ा रहे, ज़्यादा बताएंगे नहीं डिटेल से। चलिए छब्बीस गो होता है और उसमें पाँच गो वॉवेल होता है। और यहाँ पे कह रहा है अंग्रेजी वर्णमाला का एक अक्षर इच्छा अनुसार निकाला जाए तो उसमें स्वर होने की प्रयुक्ता क्या होगा। तो बिल्कुल समझिए, यहाँ पे लिखना होगा, दो नंबर का है तो लिखिएगा, इसलिए अंग्रेजी वर्णमाला ठीक है, वर्णमाला में स्वर की संख्या क्या होता है, सॉरी वर्णमाला की संख्या, वर्णमाला की संख्या कितना होता है, छब्बीस होता है वर्णमाला की संख्या, जिसमें तथा स्वर लिखेंगे यहाँ पर। अब लिखिए स्वर की संख्या, स्वर की संख्या कितना पाँच, ठीक है। स्वर आने की प्रयुक्ता क्या होगी, स्वर, आ, स्वर अक्षर, अक्षर होने की प्रयुक्ता, होने का प्रयुक्ता, ठीक है, हैंड राइटिंग के लिए दिक्कत मानिए मत मानिएगा। पी ई क्या कि स्पीड में लिखना पड़ रहा है, पी ई बटे क्या होता है एन ई, पी ई बराबर होता है एन ई बटे एन एस, ठीक है। तो अब देखिए क्या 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 गो है, होने के पाँच गो है, तो पाँच गो है तो पाँच लिखिए एन ई पाँच। अब कुल कितना है, टोटल कितना है छब्बीस, तो बटे का छब्बीस दे दीजिए और यही हो जाएगा आपका राइट आंसर। चलिए समझ में आ गया होगा आप लोग को ये। चलिए अगला देख लेते हैं हम लोग, कितना नंबर, पच्चीस नंबर। पच्चीस नंबर सवाल देखते हैं। दो संख्या दे रखा है सोलह और अठारह का लौ सौ दे रखा है बारह, तो इनका मौसौ ज्ञात किया है। देखिए इसको तो फट दबर हल कर देंगे। तो पहला संख्या, दो संख्या दे रखा है, लिखेंगे माना कि पहला संख्या, पहला संख्या बराबर सोलह, दूसरा संख्या, दूसरा संख्या बराबर कितना, कितना है अट्ठाईस ना, तो अट्ठाईस। लो सौ, लो सौ बराबर एक सौ बारह, भाषा में लिख रहे हैं नहीं तो हो जाता। तो मौ सौ बराबर ज्ञात करना, तो मौ सौ बराबर क्या होता है सूत्र, पहली संख्या, याद नहीं हुआ तो याद कर लीजिएगा, इस सवाल, इस तरह का सवाल बिल्कुल पूछा जाता है। पहली संख्या गुने दूसरी संख्या बटे का लौ सौ, ठीक है। तो देख लीजिए यहाँ पे इस चीज़ को। अब पहला संख्या कितना है जी, सोलह गुने दूसरा संख्या अट्ठाईस बटे का एक सौ बारह, तो अट्ठाईस चौके एक सौ बारह होता है और चार चौके सोलह भी होता है, जान गए। तो इसका जो एच सी एफ होगा चार हो जाएगा, लिख देंगे एच सी एफ बराबर चार, ये हो गया राइट आंसर। चलिए अगला सवाल देखते हैं हम लोग छब्बीस नंबर को। इस नंबर में छब्बीस नंबर देखिए, छब्बीस नंबर में दे रखा है तीस बल्ब के समूह में तीस बल्ब जो है एक तरफ से रखा है, पांच बल्ब उसमें से खराब है, इस समूह से एक बल्ब इच्छा अनुसार निकाला जाता है, इच्छा अनुसार। अब कह रहा है कि निकाले गए बल्ब खराब होने की प्रयुक्ता, तो पाँच गो बल्ब खराब है तो प्रयुक्ता क्या होगा, तो पाँचे गो होगा, उसका खराब होने का प्रयुक्ता पाँचे गो बल्ब है तो मतलब इच्छा अनुसार निकालेगा तो उसमें पाँच गो में से एगो निकलेगा। सबसे पहला देख लीजिए कुल बल्बों की संख्या, छब्बीस नंबर लिख के ऐसे करके लिखेंगे, कुल बल्ब, बल्बों की संख्या, तो एन सॉरी एन ब्रैकेट एस बराबर कितना, क्या बल्ब है, तीस गो है। खराब, खराब क्या बल्ब है, तो यो लिखेंगे खराब बल्ब की संख्या, संख्या तो क्या गो है खराब बल्ब, पाँच गो है, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तब खराब, देखिए खराब बल्ब होने की प्रयुक्ता निकालना है, खराब बल्ब होने की प्रयुक्ता, प्रयुक्ता क्या हो जाएगा, पी ई बराबर एन ई बटे का जानते हैं आप लोग एन एस, साथ में फॉर्मूलो कवर करते चलिएगा। तो क्या वो है, पाँच गो है खराब बल्ब बटे का टोटल बल्ब की संख्या क्या गो है, तीस गो, ठीक है, पाँच छः के तीस, तो मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पे इसका राइट आंसर छः हो जाएगा। खराब बल्ब होने की प्रयुक्ता क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक। चलिए अगला सवाल हम लोग देख लेते हैं सत्ताईस नंबर का। ये आइए सत्ताईस नंबर देखते हैं, बिल्कुल आसान है, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, थोड़ा सा दिमाग लगाना है इसमें। कह समकोण तिर, समकोण त्रिभुज एबीसी में एक त्रिभुज बना लिया जाए समकोण टाइप का, चलिए समझ जाइएगा। समकोण त्रिभुज सी कोण नब्बे डिग्री है, तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, ए मान लेते हैं यहाँ, यहाँ पे सी मान लेते हैं और यहाँ पे बी मान लेते हैं, ठीक है, ये नब्बे डिग्री का है। तथा सी डी लंब ए बी है, सी डी जो है लंब ए बी का है, तो इसको इससे मिलाना होगा, मतलब ये नब्बे डिग्री का हो जाएगा। तब हो गया ना सी और यहाँ पे डी दे दीजिए, सी डी लंब है किसका, ए बी का, तो सिद्ध करना है, सिद्ध करना क्या है, यहाँ पे ए बी गुने C D equal B C गुने सी ए। सबसे पहले लिखेंगे यहाँ पे भाषा लिखना है, ये सारा रचना वाला सवाल में भाषा लिखना पड़ता है। माना कि ए बी सी एक समकोण समकोण त्रिभुज त्रिभुज है, ठीक है, जिसमें जिसमें कोण सी जो है नब्बे डिग्री दे रखा है, तो सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, क्या करना है वो देख लिया जाए। ए बी गुने सी डी बराबर बी सी गुने सी ए, ठीक है, यहाँ समझ गए सी ए। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं त्रिभुज, त्रिभुज ए, यहाँ पे सॉरी दिख नहीं रहा था, त्रिभुज ए सी बी जो नब्बे डिग्री का कोण बने उसको बीच में रखना है, ठीक है। तथा अब देखिए दो त्रिभुज यहाँ पे निर्माण हो रहा। पहला तो त्रिभुज आप लोग को यहाँ पे एक ये ए बी सी त्रिभुज है, ए सी बी जिसको बोलते हैं, और दूसरा त्रिभुज ये भी हो जाएगा ना। देखिए इस, इस त्रिभुज में दो चीज़ है, तो इधर दो त्रिभुज होगा, क्यों होगा देख लीजिए। तो यहाँ पर देख लीजिए एक त्रिभुज ये हो गया और एक त्रिभुज ए सी डी, या तो इसको ए सी बी डी बोल सकते हैं या इसको ए सी बी डी भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पे लगेगा आपको चार लिख रहे हैं, ऐसे यहाँ पे हम त्रिभुज लिखेंगे ए सी बी डी तो आपको लगेगा चार, तो ऐसा नहीं है कुछ। देखिए इस त्रिभुज का जो है ये क्या हो जाएगा, ये नब्बे डिग्री का कोण जो है लंब हो गया, ऊंचाई हो गया और ये आधार हो गया। और इस त्रिभुज को देखिएगा इधर से देखिएगा ना तो ये ऊंचाई हो जाएगा, ये सी डी जो है ऊंचाई हो जाएगा और ये हो जाएगा आधार, ए बी क्या हो जाएगा, आधार हो जाएगा। तो क्लियर हो गया। तो चलिए ए बी सी का जो है त्रिभुज का जो है फॉर्मूला क्या होता है, एक बटे आधार गुने ऊंचाई। तो यहाँ पर देखिए ए सी बी में एक बटे दो गुने आधार, इसमें देखिए आधार क्या दे रखा है, आधार दे रखा है सर बी सी या सी बी भी बोल सकते हैं, लिखिए बी सी, बी सी गुने क्या लिखेंगे, आधार गुने ऊंचाई, ऊंचाई क्या है ए सी ना है तो लिख दीजिए ए सी तथा बराबर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, एक बटे दो इसमें भी हो जाएगा। अब ये इसमें देखिए इसमें क्या दे रखा है, इसमें आधार देखिए, आधार क्या हो जाएगा बी ए या ए बी बोल सकते हैं, ए बी दे रखा आधार, इसका ये आधार हो जाएगा, घुमा के पिक्चर देख लीजिएगा तो ये हो जाएगा ए बी, ठीक है, गुने अब यहाँ पे इसका ऊंचाई क्या हो जाएगा सी डी हो जाएगा, तो लिख दीजिए सी डी। अब ए बराबर के one upon two, one upon two, इधर भी बराबर की इधर भी one upon two, one upon two खत्म हो गया। तो यहाँ पे जो है प्रूव करना था हमको ए बी गुने सी डी और बी सी गुने सी ए, तो ठीक है, तो यहाँ पे बिल्कुल ये तो मिल गया है शायद, देख लिया जाए बी सी और यहाँ पे तो इसको लिख दीजिए, इसको उल्टा के लिखिए ए बी गुने इधर वाला सी डी, ठीक है, फिर इधर वाला लिख दीजिए बराबर बी सी गुने ए सी, सिर्फ उल्टा करके लिख दीजिए, उल्टा नहीं लिखने में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसको पहले लिख दिए और इसको बाद में लिख दिए, कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं लीजिए ना भाई। चलिए देख लेते हैं हम लोग अगला सवाल 28 नंबर का। 28 नंबर सवाल में दे रखा है हल करना है, दो इक्वेशन दे रखा है, ठीक है। अब कौन सा विधि है, कोई विधि अपना अपना के हल कर सकते हैं। चलिए हम लोग 28 नंबर सवाल देखते हैं। यहाँ पे दो इक्वेशन दे रखा है, two x plus three y बराबर अलेवन पहला इक्वेशन तथा two x minus four y बराबर ट्वेंटी फोर ये दूसरा इक्वेशन, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग को किसी भी विधि से इसको हल करना है। तो यहाँ पे ऐसा करते हैं, पहला इक्वेशन में दूसरा इक्वेशन को घटा देंगे, ये खत्म हो जाएगा, y का मान आ जाएगा, y का मान x में मान दे देंगे तो x का मान आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ थोड़ा समझ लीजिए, पहले समीकरण एक लिखेंगे, समीकरण एक तथा दो से, ठीक है। समीकरण एक क्या दे रखा है, two x plus three y equal eleven, और यहाँ पे दे रखा है दूसरा इक्वेशन दे रखा है two x minus four y बराबर माइनस ट्वेंटी फोर, ठीक, कोई दिक्कत नहीं, जहाँ प्लस है वहाँ माइनस, जहाँ माइनस है वहाँ प्लस, ठीक है। तो ये ख़त्म हो गया माइनस माइनस, ये ये वाला सिंबल ख़त्म कर दीजिए, प्लस हो जाएगा, क्या हो जाएगा चार तीन सात वाई। अब यहाँ पे माइनसों किसी बच्चे को देना हो तो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, ये माइनस माइनस कटिए जाता है वैसे, इसलिए ज़्यादा दिमाग नहीं लगाती। यहाँ पे प्लस ये माइनस ख़त्म, इसको जोड़ दीजिए तो कितना हो जाता है ग्यारह ग्यारह और चौबीस पैंतीस हो जाता है। तो अब मान लिया जाए ये माइनस में ही आ जाए तो यहाँ भी माइनस यहाँ भी माइनस ही ना आ जाएगा जी, तो माइनस माइनस खत्म ही हो जाएगा, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पे है सेवन वाई बराबर पैंतीस निकला, तो सात पचे पैंतीस, तो वाई बराबर कितना निकल के आ रहा है, पाँच निकल के आ रहा है। तो समीकरण एक में जो है यहाँ पे हम लिख देते हैं, नीचे आप लिखिएगा समीकरण एक में y बराबर पाँच रखने पर, समीकरण एक क्या है, two x plus three y बराबर अलेवन। तो यहाँ पे देखिए दो गुण सॉरी यहाँ पे दो, दो एक्स प्लस थ्री वाई के जगह पे पाँच रखेंगे, पाँच गुने पाँच बराबर ग्यारह, दो एक्स प्लस पंद्रह बराबर ग्यारह, तो यहाँ पर आ जाएगा दो एक्स बराबर, ये प्लस में तो इधर भेज दीजिए, डिजिट वाले डिजिट इधर भेजिए, ठीक है। तो ग्यारह माइनस पंद्रह हो गया, तो यहाँ पर आ गया टू एक्स बराबर, ये ग्यारह में माइनस पंद्रह करेंगे तो माइनस चार है ना आ जाएगा, तो आ गया माइनस चार, तो एक्स बराबर माइनस चार बटे का दो, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस का दो। तो देखिए एक्स बराबर निकल गया आंसर माइनस दो और वाई बराबर निकल गया आंसर पाँच। तो ये एक्स और वाई का मान निकालना था जो कि इस तरह से निकाल लिया। आइए उनतीस नंबर सवाल देखते हैं। उनतीस नंबर सवाल में दे रखा है सिद्ध करने वाला, बिल्कुल आसान है इसको सिद्ध करना, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे देखिए इधर पहले भी बता दिए, इधर साइड जो होता है एल एच एस होता है, इधर साइड आर एच एस होता है। एल एच एस इधर साइड से हम लोग को आर एच एस निकालना पड़ता है। कितना बोले जी एल एच एस। देखिए आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते, वीडियो को लाइक कीजिए, मोटिवेट होते हैं उससे और अधिक से अधिक वीडियो आपके साथ शेयर करेंगे, ठीक है। एल एच एस इधर क्या दे रखा है, सबसे पहला काम है लिख लेना है वन प्लस कॉस ए बटे का वन माइनस कॉस ए। जब देखिए रूट वाला आ जाए ना तो मतलब समझिएगा कि यहाँ पे हर का परिमेयकरण करना ही होगा। निकालना क्या ये हो लिख लेते यही पेज पे ताकि आप लोग को दिखा सके। कॉट ए ये यहाँ पे लिख लिए, ठीक है, यही निकाल प्रूव करना है, cos A plus cot A यही निकालना। तो इस तरह का रेत समझिएगा हर का परिमेयकरण करना है, ठीक है। तो हर का परिमेयकरण कैसे करते हैं, तो वन प्लस कॉस ए बटे में है वन माइनस कॉस ए, जो मैं यहाँ पे रहे माइनस में रहेगा तो प्लस वाला से गुना कर देंगे, ठीक है। तो रूट अंडर यहाँ पे क्या हो जाएगा वन, या तो यही रूट में भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। वन प्लस कॉस, सॉरी इसी इसी में लिख दीजिए, ठीक है, कॉस ए बटे का यहाँ पे है, फिर वही वन प्लस कॉस ए। हर का परिमेयकरण करने के लिए इधर माइनस रहे तो ऊपर प्लस आ जाएगा, यहाँ पे प्लस से गुना कर देंगे, ठीक है, दोनों को गुना कर देंगे, हर का परिमेयकरण जानते ही हैं, ठीक है। चलिए इसको ये देखिए वन प्लस कॉस ए गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, ऊपर वाला देख लीजिए, ऊपर वाला को यदि हम लोग गुना करेंगे तो ये जो है किस फॉर्म में आ जाएगा देख लिया जाए, ये भी ए प्लस, ये भी वन प्लस कॉस, ये भी वन प्लस कॉस, तो क्या करते हैं इसको one plus cos square theta लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना, दोनों जगह एक ही है, तो कॉस ए का स्क्वायर वन प्लस कॉस का कॉस का स्क्वायर कर दिए बटे में, यहाँ पर देखिए एक गुने एक करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा, प्लस प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, माइनस कॉस स्क्वायर, कॉस गुने कॉस तो कॉस स्क्वायर ए। क्लियर हो गया, समझ में आ रही बात? दिक्कत होगा तो बताना। थोड़ा सा यहाँ पे आ जाओ, यहाँ पे थोड़ा सा समझ लो, sine square theta plus cos square theta बराबर क्या जानते हो, एक, ठीक है। यदि साइन स्क्वायर थीटा बराबर पूछे तो क्या जानेंगे, यहाँ पे एक माइनस कॉस स्क्वायर थीटा। क्यों बता रहे हैं भैया, समझ गए होंगे क्यों हम बता रहे हैं ये बात, ठीक है। अब देखिए ये जो है स्क्वायर और रूट कैंसिल, ये इसका भी स्क्वायर दोनों था तो इसका भी रूट स्क्वायर कैंसिल हो गया। अब ऊपर में बच क्या गया, वन प्लस कॉस ए बच गया, नीचे में वन माइनस कॉस ए बच गया, यही बचा हुआ है ना जी। तो थोड़ा सा अब इसको मॉडिफाई कीजिए, चेंज कीजिए। देखिए चेंज क्या करेंगे देख लीजिए, ऊपर वाला को सेम रखिएगा, पहले ऊपर वाला को सेम रखना है, वन प्लस कॉस ए बटे का यहाँ पे वन माइनस साइन ए, तो वन माइनस साइन ए है यहाँ पे, sorry one minus cos A, तो यहाँ पर आपको बताया ना sine square theta plus cos square theta बराबर वन, तो साइन स्क्वायर थीटा बराबर लिख सकते हैं one one minus cos square theta, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इसको जो हम लोग इसके फॉर्म में ला, ला सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं हम लोग, साइन थीटा, स्क्वायर नहीं लगा है तो स्क्वायर नहीं लगाएंगे, कोई दिक्कत नहीं सर, दिक्कत कहाँ की बात है। चलिए आगे समझ लेते हैं। आगे की बात है, ये जो है साइन जो है वन वन को भी भाग में दे रहा, भाग कर रहा है और कॉस को भी भाग दे रहा है, ठीक है। तो उसको अलग अलग करके लिख लेना है, तो दोनों को जोड़िएगा बात बराबर ही पड़ेगा, ठीक है। Sine A plus cos A, cos A को भी साइन ए भाग दे रहा है, तो दोनों को एलसीएम लेके निकालिएगा तो यही निकलेगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए वन अपॉन साइन ए, एक बट्टे साइन ए तो की हो जाता है कॉस ए के, Cosec A, sorry one upon sine A है ना, वन अपॉन साइन ए, ये वन अपॉन साइन ए हो जाता है, थोड़ा भूल गए थे, कॉसेक ए ए हो जाता है, प्लस है तो प्लस लगाइए, कॉस ए बटे साइन ए हो जाता है क्या, कॉट ए हो जाता है। यदि साइन ए, एक और चीज़ समझ लीजिए, साइन ए बटे कॉस ए रहता तो क्या हो जाता, टेन हो जाता। यदि कॉस ए बटे साइन ए है तो कॉट ए हो जाएगा। यही कह रहा था ना प्रूव करने के लिए बाबू, तो देख लो यहाँ पे हमने प्रूव्ड कर दिया, देख लीजिए यहाँ पे उन्नीस उनतीस नंबर का था ना, कॉस ए के प्लस कॉट ए निकाल दिए। आप लोग इसका चाहे तो वीडियो को पॉज करके लिखिए लीजिएगा, ठीक है, तब बाकी चीज़ समझ में आएगा। चलिए अगला प्रश्न तीस नंबर और अंतिम सवाल देखते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम लोग देख लेते हैं तीसवां नंबर सवाल। देखिए थोड़ा सा आप लोग वीडियो को लाइक करने में कंजूसी करते हैं, लेकिन दबा के लाइक कीजिए तब मज़ा आएगा सवाल को बनाने में, ठीक है। लाइक नहीं करते तो हमको भी नहीं पता चलता कौन बच्चा देख रहा है नहीं देख रहा है, अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है, इसलिए लाइक करना जरूरी है। तीसवां नंबर सवाल और लघु उत्तरीय दो नंबर सवाल का ये अंतिम सवाल है। तीस सवाल को सॉल्व कर दिया। आप लोग को कमेंट करके जल्दी से जल्दी बताना होगा कि तीस के बाद जो लॉन्ग वाला सवाल है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न को हल करें कि नहीं करें, जल्दी से करना, वीडियो को लाइक करें और शेयर जरूर करना है, ठीक है। यहाँ तीस नंबर सवाल में देखिए थोड़ा समझने वाली बात है, इसमें हिसाब कुछ नहीं, फूक दीजिएगा उड़ जाएगा। कह रहा बावन पत्ता, ताश तो खेलते ही होंगे, नहीं खेलते होंगे, बच्चा है, चलिए कोई दिक्कत नहीं। बावन पत्तों को अच्छी प्रकार से फेंटी गई है, जो ताश होते हैं कार्ड जिसको आप लोग बोलते हैं, एक गड्डी में एक पत्ता निकाला जाता है, एक गड्डी से एक पत्ता निकाला जाता है। लाल रंग का बादशाह प्राप्त करने की प्रयुक्ता। सबसे पहला बात तो समझ लीजिए, पत्ता की जो संख्या होता है बावन होता है। अब बावन में दो कलर होता है, एक होता है ब्लैक और दूसरा होता है रेड, रेड और ब्लैक। अब रेड और ब्लैक में क्या होता है, दूसरे दोनों चीज़ समझ लीजिए। अब इसमें चार बादशाह होता है, चार बादशाह होता है, दो बादशाह होता है ब्लैक का और दो बादशाह होता है रेड का। तो दो बादशाह ब्लैक का और दो बादशाह होता है रेड का। तो यहाँ पे पूछ क्या रहा है, लाल रंग का बादशाह। तो लाल रंग का बादशाह पूछ रहा है तो मतलब है यहाँ पे लाल रंग की बादशाह की संख्या क्या होगा, दो एक होगा, क्योंकि दो को काला का होता है। तो अच्छी तरह समझ गए होंगे। चलिए लिखेंगे कुल पत्तों की संख्या, कुल पत्तों की संख्या तो बराबर कितने है बावन। तो लाल रंग का पत्ता की संख्या, लाल रंग की की पत्तों की संख्या कहते हैं, लाल रंग की पत्तों की संख्या कहते हैं छब्बीस है। बात समझ में आ रही। और लाल बादशाह का परि, लाल रंग बादशाह का, लाल रंग का बादशाह, बादशाह जो होता है ये भी लिखिए लेते हैं, बादशाह जो होता है दो होता है। क्लियर हो गया। अब यहाँ पे कह रहा है लाल रंग होने की, लाल रंग का बादशाह होने की प्रायिकता, होने की प्रायिकता। अब दो गो तो है ही, ठीक है, दो गो ललका बादशाह है तो दो गो बादशाह, पहला बात दो लिखे ऊपर में, और टोटल कार्ड के संख्या बावन, ठीक है, तो बावन, सब कार्ड के संख्या बावन, तो छब्बीस दूना का बावन, तो बताइए इसका प्रायिकता क्या हो जाएगा, एक बटे छब्बीस हो जाएगा, ठीक है, लाल बादशाह जो है, ठीक, क्लियर कट आप लोग को समझ में आ गया होगा। तो वीडियो अच्छी लगे तो भाई वीडियो करना है लाइक, दोस्तों का साथ कीजिएगा शेयर, और चैनल पर नए हो तो चैनल को दबा कर लीजिएगा सब्सक्राइब। और इसी तरह से आप लोग को सब्जेक्टिव से ऑब्जेक्टिव तक का हम मॉडल सेट का प्रयास करेंगे कि आप लोग के साथ जल्दी से जल्दी शेयर करें। तो दबा के लाइक कीजिए और एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट कीजिए कहीं भी मैथ में आप लोग को तकलीफ हो रहा है। तो मिलते हैं एक नए वीडियो को लेकर।